तो यार दोस्तो गांदिनगर के अंदर इलेक्षन का माहौल चल रहा है अगली पांच तारीक को हमारे मतदान की तारीक है इलेक्षन की तारीक है वो पांच तारीक है इसलिए तो गांदिनगर के अंदर पूरे देश के बड़े बड़े जो नेता लोग है वो आते जाते रहत चक्कर काटते रहते हैं बड़े बड़े शो करते हैं बड़े बड़े रोड शो करते हैं यह सब होता रहता है इसी माहुल के बीच में हमारे पास हमारे गाधीनगर की पबलिक के लिए बहुत ही जबर जबर निकल के आ रही है कि बाई गाधीनगर के अंदर जीयो फाइजी च आप वीडियो के साथ बने रहे हैं और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि हमारी चैनल पर ऐसे ऐसे नॉलिजेबल और इंफोर्मेटिव वीडियो आते हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तो दोस्तों जो जियो ने 5G लॉंच किया है ना गादिनगर के अं उसके बाद जो मेसेज एफ होती है उसके अंदर भी एक मेसेज आया है तो मतलब जो थर्ड डिसेंबर है न अगली तारिक जो थर्ड डिसेंबर गई न उसी के दिन शाम को पांच बचकर 45 मिल्ट पर जियो का जो ये 5G है वो लॉंच हो गया है तो हमको बहुत सारी खुसी ह धिये आपको बताते हुए कि भाई हमारा जो गानदी नंगर है और फ़र ये जो 5G कपरेज और उसकी स्पीड के बारे में मैं आपको बताओ तो बहुत ही जवर्जस्ट और लाजवां प्या एस ना ज Snaps बचक और ज्यादा से जज्यादा मिलना . से एंबी पीर्फ तक की होती हैं और यह जो नई स्पीड है फाई जी की वह जीवी पीएस आप सोच लीजिए कितनी ज्याद़ा स्पीड है इसकी और दूस्तों अगर आपको कोई वीडियो चलाना है न तो आप उसके उपर उंगली टैप करते हैं तो आप उंगले लेता है नो उसी टाइम में वीडियो प्ले हो जाएगी आपकी और दूसरी बात है कि अगर आपको वन जी बी की कोई वीडियो अपलोड करनी है न तो लग बग एक मिनिट के अंदर ये पूरा अपलोड कर देता है इतना फास चलता है ये है 5G नेटवर्क जियो का जो कि हमारे गादी नगर के अंदर कल ही लॉंच किया गया है उसके लिए जो सिलेक्टेड नमबर होते है न उनको उन्होंने वेलकम ओफर की तौर पर बॉनस दिया है तो इसमें क्या है मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह इसका मैसेज आता है ये है ज जियो वेलकम ओपर यू कन तुली अनलिमिटेड फ़ाँ देटा अद अपको बनेए बप्पेश स्पीड अध नो अदेशनल पर इसमें आई कि भाई कोई अदेशनल पर नहीं लेने वाले है जलें काई जार काई दूले दूलो इसमें आसा है कि कोई अदेशनल कोई नहीं नमबर टू, काइंडली सिलेक्ट 5G नेटवर्क आन यूर हैंड सेट बाइ विजिटिंग, सेटिंग, मॉबाइल, नेटवर्क, सिम, नेटवर्क और टाइप 5G, एंजो जियो प्रूफ 5G एक्सपिरियंच इसमें इस तरह है, इसमें क्या है कि जो मैसेजिंग एप होती है, इसके अंदर जो मैसेज आया है, वो भी मैं आपको पढ़के दिखाता हूँ, वो गुजराती में है, हमारी जो मदर लेंगवेज है वो गुजराती है, तो इसलिए उन्होंने जो मैसेज है वो गुजराती मे दिया है मैं आपको पढ़के सुनाता हूँ और दिखाता भी हूँ आप देख लेना इसमें लिखा हुआ है तमारी पासे साचू 5G छे तमारा नंबर ने जियो वैलकम ओफर मड़ी छे तमें कोई पन वधाराना खर्च विना 1GBPS सुधिनी स्पीड ए ट्रूली अनलिमिटेड 5 5G डेटा नो उप्योक करी शको जो जियो ट्रू 5G नो अनुभाव करवा माटे कृपा करे ने नीचे मुझब करो नंबर एक सेटिंग त्यार पची उपकरण भी से त्यार पची सोफ्पेर अपडेट पर जेने तमारा उपकरण ना नविन तम सोफ्पेर ने अपडेट करो नंबर 2 कृपा करी ने तमारा हैंड सेट पर 5G नेटवर्क ने पसंद करो तैना माटे सेटिंग्स मॉबाइल नेटवर्क सीम कार्ड मेनेजमेंट त्यार बाद नेटवर्क नो फ्रकार एनी अंदर जे 5G नो अपसन आवे ए आपने सिलेक करवानो छे अने जियो ट्रू 5G अनुबाइल का सेटिंग है उसमें जाना होता है मॉबाइल के सेटिंग में जाने के बाद हमें नेटवर्क सीलेक्शन में जाना होता है नेटवर्क सीलेक्शन के बाद सीम कार्ड मेनेजमेंट के अंदर जाना होता है और सीम कार्ड मेनेजमेंट के बाद हमें कौनसा नेट चाहिए वह option हमें मिलते हैं पहले क्या था हमारे मॉबाइल के अंदर LTE, 4G, 3G, 2G ऐसा लिखा हुआ आता था जो कि हम अभी चला रहा है लेकिन अब क्या जियों ने LTE, 5G, 2G ऐसा एक option हमें दे दिया है हमें उस पर switch करना है तो हमारा जो मॉबाइल है उसमें 5G network चालू हो ज अंदर power saving mode जो होता है वो on है तो आप 5G का आनन नहीं ले पाओगे तो जो 5G है न वो power saving mode के off होने के बाद ही चालू होता है बाद में आप उसको on कर सकते हो तो इस तरह जो 5G है वो enabled होता है दोस्तों मुझे नहीं पता आपको इस बात की पता है कि नहीं पता है लेकिन गार आपके साथ share किया है तो आशा करता हूं कि आप सब को पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए राइट न तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई